नमस्कार आप सभी को। ये मीठी लस्सी है, दही से बनी हुई। ये बहुत ही स्वादिष्ट है। देखिए, ये दही है, एक कप के करीब दही है और इस दही में मैं बादाम डाली हूँ और ये मिक्सी के जार में और उसी से इनको पीस लूँगी और इसमें आधा कटोरी पानी डाली हूँ और एक कटोरी के करीब या आधा कटोरी दोनों मिला के एक कटोरी करीब पानी डालूँगी। ये शक्कर है और शक्कर के साथ इलायची है। साथ में इनको मिक्सी से मिला लूँगी। एक बार घुमा देने से ही दही और शक्कर अच्छी तरह से मिल जाएँगे और बहुत ही अच्छे से झाग वाली लस्सी बनेगी। गर्मियों के दिनों में स्वादिष्ट स्वादिष्ट मीठी लस्सी पीने से गर्मी भी शांत होती है और अच्छा भी लगता है। जो आप बाज़ार से, जूस कॉर्नर से जो पीते हैं, बिल्कुल उससे भी ज़्यादा स्वादिष्ट और शुद्ध है, घर का बना हुआ है। आप भी इसी तरह बना के पीजिए और पिलाइए। बहुत ही सिंपल रेसिपी है। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, शॉर्ट वीडियो को भी देखिए। और देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो बहुत सिंपल रेसिपी है, दही से बनी हुई मीठी लस्सी। आप भी बनाइए। इसमें ऊपर से बादाम, काजू, पिस्ता का डेकोरेट कर दीजिए और भी अच्छा लगेगा और शक्तिवर्धक है, गर्मी शांत करता है ये। दही से बनी हुई मीठी लस्सी है। आप जितना मीठा खाना पसंद करते हैं उतना ही शक्कर डालिए। आधा कटोरी दही में मैंने आधा कटोरी शक्कर डाली थी और एक कटोरी, उसी कटोरी में एक कटोरी पानी डाली थी। आप चाहे तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, गाढ़ा पीना चाहते तो वैसे ही। और इसमें दो गिलास के लगभग बन चुका है। ये देखिए लस्सी। तो आप जैसा पीना पसंद करते हैं वैसे बनाइए, मगर प्रोसेस वैसे ही रखिए जैसे मैं बताई हूँ। बहुत ही स्वादिष्ट लस्सी है। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए और इसी तरह हमारे चैनल को वॉच करते रहिए। SBT सास बहू का तड़का, जिसमें हर प्रकार की रेसिपी हम दिखाते हैं। तो थैंक यू सो मच.